आधार कार्ड को मुफ्त में अपडेट कराने की डेडलाइन एक बार फिर बढ़ा दी गई है। पहले इसकी डेडलाइन 14 जून रखी गई थी, अब इसे बढ़ाकर 14 सितंबर कर दिया गया है। यानी अब आप बिना किसी शुल्क के 14 सितंबर तक अपना आधार कार्ड अपडेट करा सकेंगे। दरअसल देश में एक बड़ी तादाद उन लोगों की है जिनका आधार कार्ड बने हुए 10 साल से ऊपर हो चुका है और इनमें से कई लोग ऐसे हैं जिनका आधार अपडेट नहीं है। इसलिए सरकार चाहती है कि लोग इसे जल्द से जल्द अपडेट करा लें। अगर आपने 10 साल पुराना आधार कार्ड अपडेट नहीं कराया है तो आपका आधार कार्ड किसी काम का नहीं होगा। यूआईडीएआई के नियम के मुताबिक हर 10 साल पर आधार कार्ड में बायोमेट्रिक और एड्रेस अपडेट कराना जरूरी है। ऑनलाइन आधार कार्ड अपडेट कराने के लिए आपको पहले my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in पर विजिट करना होगा। इसके बाद आधार नंबर से लॉगिन करना होगा। इसके बाद proceed to update address option को सेलेक्ट करना होगा। फिर आपको वन टाइम पासवर्ड ओटीपी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा। इसके बाद डॉक्यूमेंट अपडेट ऑप्शन पर जाकर आपको क्लिक करना है और फिर आपको पूरी डिटेल दिखेगी। अगर आपका एड्रेस अपडेट नहीं है तो इसे अपडेट कराने के लिए आपको एड्रेस अपडेट सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद update Aadhaar online option select करना होगा। फिर आपको एड्रेस ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा और प्रोसीड टू अपडेट आधार पर जाकर क्लिक करना होगा। इसके बाद डॉक्यूमेंट की स्कैन कॉपी और फिंगरप्रिंट दर्ज कराने होंगे और फिर आपका एड्रेस अपडेट हो जाएगा। तो अगर आपने भी यह काम नहीं किया है तो फौरन कर लीजिए।